जब शोईब अक्तर ने मैच से पहले दी थी रॉबिन उथपपा को धंगी वज़ा जानकर चौक जाएंगे आप पाकिस्तान के पूर्वे तेस किन्दबास शोईब अक्तर ने क्रिकेट खिलने के दोरान अपनी रफ़तार से कई दिक्ष पलेबासों को परिशान किया विरोदी टीम उनके नाम से खौफ खाती थी अक्तर के खौफ से जुड़ा ऐसा ही एक किस्से का खुलासा भारती वलिबास रॉबिन उथपपा ने किया है उथपपा ने यूट्यूब चैनल पर बताया कि कैसे एक मैच से पहले अक्तर ने उन्हें धंग की दी थी ये घटना 2007 नवंबर की है उस समय पाकिस्तानी टीम भारत दोरे पर आई थी और दोनों देशों के बेच वंडे सिरेस का चौथा मुकाबला गौालिर महुरा था इसे मेच मैच सब एक दिन पहले शोईब ने उथपपा को धम की दी थी कि अगर वो उनके खिलाफ कदमों का इस्तिमाल कर शौट खेलेंगे तो वो सीधे सिर पर बिमर फेक देंगे इससे उथपपा इतने डर गए थे कि उन्होंने शोईब के खिलाफ अपने कदमों का इस्तिमाल का शौट नहीं खेला उथपपा ने उस खटना को याद करते हुँ बताया कि हम गुवाहाटी में एक मैच खेल रहे थे हमें मैच में 25 के इन में जीतने के लिए 12 रन मिलाएं थे और मैं और इर्फान पठान क्रीज पर मौजूद थे मुझे याद है जब मैं बल्ले बासी कर रहा था तब शौइब ने मुझे एक यॉरकर फेंगी थी मैं उस गेन को बेहतर तरीके से खेलने में सफल रहा इस गेन की रफतार 154 किलो मिटर पती खंटे की आसपास थी इसके बाद उनकी अगली गेन फुल टॉस थी और इस फर मैंने चौका लगाया और फिर हमने जित के लेती इन चारण की जरूरती मैंने खुछ से कहा कि देखो मुझे श्वय वक्तर की गेन पर कदमों का इस्तिमाल करके शौट मालना है मैंने सोचा कि मुझे ये मौका कितनी बार मिलेगा उन्होंने एक लंबी गेन फे की मैंने कदमों का इस्तिमाल करते वे शौट मालनी की कोशिश की लेकिन गेन बल्ले का किनारा लेते वे चौकी के लिए चली गई और हमने मुकाबला चेत लिया इसके बाद हम होटल में लौट आए हमें अगला मुकाबला गौालीर में गेना था उस राद हम होटल में खाना खा रहे थे तब शौट बगतर नहीं आ गए रॉबी ने बताया कि तब शौट इबने मुझ से कहा कि तुमने अच्छी बलबासी दी इसके बाद उन्होंने मुझे से एक और बात कही कि तुमने कदमों का इस्तमाल कर मेरी खिलाफ शॉट खेला अगर दो बारा तुमने ऐसा शॉट खेला तो मैं नहीं जानता कि क्या होगा हो सकता है कि एक भी मर सीथा तुमारे सेर की तरफ आए उतर पने आगे बताए कि शोईप केस थमकी से इतने खौफ में आगे कि फिर उनके खिलाफ ऐसा शॉट नहीं खेला अच्छी बात यह रही कि भारत पाच मेंडे की सीरीज तो एक स्टीन से जीत किया था